ज़्यादातर लोगों को श्रीमद् भागवत और श्रीमद् भगवत गीता इन दोनों का डिफरेंस ही नहीं पता। गर्व से वो हम हिंदू हैं, लेकिन हम अपने Hinduism को जानते कितना है। मुझे थोड़ी डिस्कम्फर्ट होती है जब लोग मेरे नाम के आगे पूज्य या परम पूज्य ऐसे शब्द से मुझे नवाजते हैं। मैं बहुत ही शॉर्ट टेम्पर्ड रहा करती थी, लाइक गुस्सा मतलब नाक में रहता था।
लेकिन ये माइथोलॉजी और कल्पनाओं की बातें कहकर youth बहुत आजकल टीज करता है।
प्योर आपको एकदम अगर रैशनल जवाब चाहिए तो मैं ये मानती हूँ कि आपके लिए क्या फ़र्क पड़ता है, हुआ है या नहीं हुआ उससे क्या फ़र्क पड़ता है। ये वो भारत है जहाँ पर श्री राम वानर को लेकर जाते हैं और रावण जैसे बदमाश को हरा देते हैं। तो वानर अगर ये कमाल कर देते हैं तो जिस देश के नर जहाँ पे बॉर्डर पे तैनात हो, किसी देश की ताकत नहीं है उस देश के सामने आंख ऊंची करके भी दिखाए।
गाइस, आपने गौर किया होगा कि इंडिया में आजकल इंडियन youth spirituality की तरफ जा रहा है, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन उनमें से ज्यादातर फॉलोवर्स हैं, क्योंकि हमारा ये मानना है कि जो गद्दी पे बैठता है, जो स्पिरिचुअल बातें करता होगा, वो एज्ड इंसान ही होता है, शायद उसी सबसे ज्यादा नॉलेज होती है। लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि आज हम the Arvind Arora show में आपको one of the youngest spiritual orator से मिलवाने वाले हैं, जो कि बिलोंग करती हैं गुजरात से, जिनका नाम है dipali ji. तो चलिए आज के the Arvind Arora show में उनसे बात करते हैं, उनके डिफरेंट पहलुओं के बारे में जानते हैं, वो स्पिरिचुअल लाइफ में कैसे आई इतनी यंग एज में, उसके बारे में जानेंगे। कम्युनिकेशन स्टार्ट करते हैं, कॉन्वर्जेशन स्टार्ट करते हैं। Let's start and please welcome dipali ji.
नमस्कार,
नमस्कार, कैसे हैं आप?
बहुत आनंद में।
सो, uh, dipali ji, आपका बहुत बहुत स्वागत है। फर्स्ट ऑफ ऑल, हमारा एक कॉन्सेप्ट है जो हम जनरली बोलते हैं कि क्वेश्चन कभी भी कंट्रोवर्शियल नहीं होते, आंसर्स उन क्वेश्चंस को कंट्रोवर्शियल बनाते हैं। सो, आप तैयार हैं?
राइट, यस,
ओके। सेकंड ये कि हम कभी-कभार हम, अ, ऐसे क्वेश्चंस पूछ लेते हैं जिसमें मेहमान कंफर्टेबल नहीं होते, तो हम इनिशियली आपसे पूछ लेना चाहते हैं कि आप किस टॉपिक पे आराम से इजीली बात कर सकती हैं और किस टॉपिक पे बात नहीं करना चाहती। तो मैं आपको कुछ टॉपिक्स दूंगा, आपसे पूछूंगा, आपको सिर्फ येस और नो में आंसर करना है कि आप उस पर बात करना चाहेंगी या नहीं बात करना चाहेंगी। First of all, professional life, आपकी professional life,
yes,
social life, spirituality, रिलीजियस, your married life,
पूछिए, बिल्कुल पूछिए, पूछिए। I am single.
youth problems, पॉलिटिक्स,
Yes, पूछिए। देखिए, मैं मानती हूँ कि जहाँ पे धर्म आता है, spirituality आती है, वहाँ कूटनीति, प्रपंच, उससे दूर रहना चाहिए, तो नो।
स्पोर्ट्स,
यस,
Bollywood, Hollywood, entertainment, social media, your professional life.
पूछ सकते हैं। yes Yes.
अब एक और दो छोटे से सवाल हैं, उसके बाद हम अपनी कॉन्वर्सेशन को स्टार्ट करेंगे। जनरली आप अपने आप को क्या बुलाना पसंद करती हैं? जैसे जनरली पहले भी हमारे यहाँ पे बहुत सारे स्पिरिचुअल ओरेटर्स आए हैं, तो अ, वो अपने नाम से अपने आप को बुलवाना पसंद करते हैं, तो आप क्या चाहते हैं कि ऑडियंस आपको कैसे ओरेट करे?
यूजुअली हम कथाएं करते हैं तो लोगों का ऐसा नज़रिया होता है कि हम पूज्य ऐसा ऐसे ऐसे शब्द लगाते हैं।
हम्म। हाँ।
तो मेरा मानना है, मुझे थोड़ी डिस्कम्फर्ट होती है जब लोग मेरे नाम के आगे पूज्य या परम पूज्य ऐसे शब्द से मुझे नवाजते हैं या बुलाते हैं। उनका प्यार है, प्रेम से बुलाते हैं।
हम्म।
मैं मानती हूँ पूज्य होने से ज़्यादा प्रिय होना अच्छा होता है।
हम्म।
सो, आप मुझे dipaliji बुलाओ, दीपाली बुलाओ, dipali didi, आप जैसे आप मुझसे कनेक्ट हो पाओ, पूज्य भाव से ज़्यादा प्रिय भाव जैसा बना रहे वैसा।
हम्म। यानी आप अपने आप को भगवान नहीं मानती?
बिल्कुल नहीं।
यानी नॉर्मल इंसान की तरह ही हैं, साध्वी?
बिल्कुल नहीं।
चलिए, तो यही मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ, ये, ये गद्दी पे बैठने के बाद वो जो इंसान होता है उसका ओरा ही अलग होता है, वो आपको परमात्मा से मिला रहा है, लेकिन गद्दी से उतरने के बाद ये नॉर्मल इंसान ही है। तो वैसी कम्युनिकेशन, वैसी कॉन्वर्जेशन आज इसे हम, आज इनसे हम करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। dipaliji, मैं आपको dipaliji बुलाऊंगा। dipaliji, सबसे पहले जब मैं आपकी हिस्ट्री पढ़ रहा था, आपकी लाइफ स्टोरी पढ़ रहा था, that was amazing. मतलब फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि यंग एज में आप spirituality की तरफ कैसे इंक्लाइन हुई, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
मेरा मानना है कि कुछ गुण अंदर ऐसे होते हैं बाय बर्थ, हम वो कुछ गुण पैदा, जब हम पैदा होते हैं तब साथ में लेकर आते हैं, और it is multiplied with the environment we live in.
हम्म। हम्म।
जिस माहौल में हम रहते हैं, वातावरण में हम रहते हैं, उसके साथ जब उसका गुणाकार होता है, जब मल्टीप्लिकेशन और सिनर्जी होता है, तब मैं मानती हूँ कि कोई इंसान का व्यक्तित्व का निर्माण होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो spirituality की मैं बात करूँ या धार्मिक आध्यात्मिक मेरी जो यात्रा की मैं बात करूँ, वो बहुत ही बचपन से, बहुत ही छोटी एज में, 5-7 साल की एज में मेरे दादाजी के द्वारा चालू हुई मेरी लाइफ में। सो, मेरे दादाजी गंगा किनारे हरिद्वार में उन्होंने बड़ी साधना की है। 40-45 साल तक उन्होंने गंगा किनारे बहुत ही मतलब आध्यात्मिक जीवन जिया है। तो हम अपने स्कूल कॉलेज के जो भी वेकेशंस होते थे, समर वेकेशन, दिवाली वेकेशन, हम कभी मामा के घर नहीं गए, बुआ के घर नहीं गए, चाचा मौसी किसी के घर, हम सीधा जाते थे हरिद्वार। और वो हमारा वेकेशन 2 महीने 3 महीने चलता था। तो हम पूरा वो वातावरण, आश्रम का वातावरण हम जिए हैं।
हम्म।
और जब हम वापस आते थे तब वापस हमारा नॉर्मल स्कूल होता था, कॉलेज होता था, वापस ये नॉर्मल। लेकिन वो जो जो इंसाइट्स मिलती थी दो महीने में, अ, जैसे बच्चा तो you know एक एंजॉयमेंट के लिए जाता है, पाँच सात साल का दस साल का बच्चा, उसके लिए तो वो एक पिकनिक है, you know summer vacation.
हम्म। Such.
But वो पिकनिक मान लो या जो भी फ्री टाइम मान लो, उस टाइम में वो जो वातावरण ने एक छोटे बच्चे पर जो असर किया होता है, जो इम्पैक्ट किया होता है, I guess धीरे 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 जाके वो अंकुर अंकुरित होता है।
हम्म। hmm. पर इसमें पेरेंट्स का क्या? पेरेंट्स का कैसे रोल रहा था? बिकॉज़ आजकल के पेरेंट्स आपको पता ही है कि वो एक एक्सपेक्टेशंस लेके चलते हैं आज की जनरेशन से, अपने बच्चों से स्पेशली, कि वो डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, नाम रोशन करेगा। अचानक से जब आपके पेरेंट्स को पता लगा कि आप spirituality spirituality की तरफ जाना चाहते हैं, आध्यात्म की तरफ जाना चाहते हैं, वो भी इतनी यंग एज में, उनका रिएक्शन क्या था और वो उनका सपोर्ट सिस्टम कितना था?
मेरे पेरेंट्स बहुत खुश हुए, क्योंकि जैसे मैंने बताया मेरे दादा, उनका जो पूरा जीवन ऐसा मेरे फादर ने देखा, तो मेरे पिताजी ने ऑलरेडी वो सब कुछ देखा है कि एक आध्यात्मिक जीवन से व्यक्ति के अंदर क्या-क्या बदलाव आ सकते हैं।
ओके। हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब मैंने ये बात रखी तब ना मेरे घर वालों को कुछ नया लगा, उन लोगों को लगा कि शायद मैं शायद इसी के लिए बनी थी।
हम्म।
और फाइनली मैं उस मोमेंट पे मैंने वो जब चूज़ किया वो लाइन, वो क्षेत्र, तब they knew it, you know वैसा होता है ना कि ये तो हमको पहले से पता है कि हम वेट कर रहे हैं कि ये कब होगा।
हम्म। हम्म। ओह!
तो बट उन्होंने कभी spirituality को थोपा नहीं मुझे बचपन से।
हम्म। हम्म।
जैसे हम पूरा ऐसे आध्यात्मिक परिवार के वातावरण में से आए हैं, लेकिन एक बात के लिए मैं अपने पेरेंट्स के ऊपर इतनी ऋणी रहूँगी, उनका कर्ज मैं कभी नहीं चुका पाऊँगी, वो ये है कि उन्होंने कभी आध्यात्मिक जीवन मुझ पर थोपा नहीं।
हम्म।
कभी spirituality ना मेरे दादा ने हम पर थोपी, ना मेरे पिताजी ने, मेरी मम्मी ने कभी हम पर नहीं थोपी।
हम्म। हम्म।
क्योंकि हम सबका ये मानना है कि spirituality थोपी नहीं जा सकती, वो जगाई जा सकती है।
हम्म।
ये प्रेम के जैसा है, तुम प्रेम किसी के ऊपर थोप नहीं सकते।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, तुम प्रेम किसी के अंदर जगा सकते हो, तुम अपना ऐसा बर्ताव, ऐसा कुछ अपने में बदलाव लाके ऐसा बर्ताव ऐसा कर सकते हो, अपने में कुछ ऐसा चेंज लाकर सामने वाले के अंदर प्रेम जगा सकते हो, लेकिन थोप नहीं सकते।
हम्म। हम्म।
spirituality भी सेम है।
हम्म।
तुम किसी को बोलो कि नहीं तुम्हें मंदिर जाना है, तुम्हें ये गीता पढ़नी है, तुम्हें ये शास्त्र पढ़ने हैं, बच्चा बैठ के पढ़ेगा तुम्हारे डर के कारण, लेकिन जब जब वो बड़ा होता जाएगा उसके अंदर का भी एक ईगो है।
हम्म। हम्म।
हम माँ बाप ये भूल जाते हैं कि बच्चा जब तक छोटा है तब तक हर चीज़, बिकॉज उसके पास और कोई ऑप्शन ही नहीं, कोई चॉइस नहीं।
हम्म।
लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होगा, वो बड़ा होगा वैसे उसके अंदर का ईगो भी बड़ा होता है।
हम्म।
अब जब बड़ा बच्चा, अब उसको तुम बोलो कि तुम्हें ये करना ही करना है, वो उल्टा उससे दूर भागता है।
हम्म।
सो, मेरे पेरेंट्स ने बहुत अच्छी बात की कि हम पर कभी spirituality को थोपा नहीं, spirituality को अपने आप हमारे अंदर डेवलप होने दिया।
हम्म। हम्म, जैसे अभी आपने बोला कि बदलाव दिखे, तो मैं वो भी जानना चाहता हूँ कि जब आप स्पिरिचुअल लाइफ में आए, तो आपके अंदर ऐसे क्या बदलाव आने लगे कि आपको लगा कि लाइफ बड़ी अच्छी है?
मैं बहुत ही ऑनेस्ट और प्रामाणिक जवाब, क्योंकि आप शो ही है ऑनेस्ट एंड अनफिल्टर्ड, तो मैं बहुत ही शॉर्ट टेम्पर्ड रहा करती थी।
हम्म।
लाइक गुस्सा मतलब नाक में रहता था।
हम्म।
जब मैं कथा के क्षेत्र में नहीं आई थी उसके पहले की बात कर रही थी। जैसे मैं कॉर्पोरेट में काम करती थी, क्रिकेट जो स्पोर्ट्स एकदम एग्रेसिव फील्ड होता है, तो उसमें क्या होता है, एक जज्बा होता है, एग्रेशन होता है, गुस्सा होता है, वो फील्ड ही ऐसा है।
हम्म।
तो spirituality ने मुझे काम बनाया है, शांत बनाया है।
हम्म।
अब कोई जल्दी से मुझे इंस्टिगेट नहीं कर सकता, अब जल्दी से मुझे कोई प्रोवोक नहीं कर सकता।
हम्म।
और ये मैं मान, मानती हूँ कि ये पूरा श्रेय, ये पूरा जो ये कथाओं का जो मेरी जर्नी रही है, ये मैं पूरा श्रेय उसको देती हूँ कि धीरे धीरे धीरे, यूजुअली हमारा ये मानना होता है कि जब ऐसी कथाएं होती हैं या स्पिरिचुअल प्रवचन होते हैं, व्याख्यान होते हैं, ओरेशन होते हैं, तब जब वक्ता बोलता है तो सामने वाले लोग, उनका निर्माण हो रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
मैं ऐसा मानती हूँ कि जब बोल, बोलता कोई है, जब वक्ता अपना वक्तव्य देता है, तो वो बोलते टाइम खुद का भी वो निर्माण करता है।
हम्म।
सुनने वाला सुनकर उसका व्यक्तित्व निर्माण होता है, लेकिन बोलने वाला जब बोलता है तो बोलते वक्त उसका व्यक्तित्व निर्माण होते जाता है।
बट आपको कभी दुख नहीं होता है कि जैसे आपने बोला, मतलब मुझे लगता है कि इन शब्दों को थोड़े लोग तोड़ मरोड़ देते हैं। जैसे आपने कहा कि एक विचारधारा है, तो शायद आप ही कहीं क्वेश्चन मार्क लगा रही हैं उनकी एग्जिस्टेंस पे कि वो कभी हुए थे, अ, पर शायद आपके मन में ऐसा नहीं होगा।
नहीं,
मैं सवाल ये पूछना चाहता हूँ कि youth इस पे क्वेश्चन मार्क लगाता है, youth इसको काल्पनिक मानता है, ये कहता है कि हम, हम तो, हम, मैं बहुत मानता हूँ, मैं, मैं मानता ही नहीं, भगवान शायद जानने की चीज़ से ज़्यादा मानने की चीज़ है, और मैं बिल्कुल मानता हूँ कि इस धरती पे भगवान राम हुए होंगे, लेकिन ये माइथोलॉजी और काल्पनिक बात, अ, कल्पनाओं की बातें कहकर youth बहुत आजकल टीज करता है सोशल मीडिया पे, उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
राइट। देखिए, मुझे भी काफ़ी ऐसे सवाल आते हैं कि रामायण, महाभारत, ये सारी जो कथाएं हैं वो हुई हैं या नहीं, अम, उनका एग्जिस्टेंस था या नहीं, can you prove it scientifically, can you prove it geographically, can you prove archaeologically?
हम्म, हम्म, hmm,
Yes, there are proofs. मैं देखिए, दो एस्पेक्ट हैं, उसको दो एंगल से मैं आपको ये बात, अ, आपके सामने रखना चाहूँगी।
हम्म,
साइंटिस्ट, आर्कियोलॉजिस्ट, हिस्टोरियंस, उन लोगों ने मेहनत की है और कुछ कुछ चीज़ें निकाली हैं, द्वारका से निकाली हैं, राम सेतु से आप जाओ तो उसको आप नकार नहीं सकते कि उसके एग्जिस्टेंस पर आप क्वेश्चन नहीं कर सकते।
हम्म, हम्म,
लेकिन जब बात आती है प्योर, आपको एकदम अगर रैशनल जवाब चाहिए तो मैं ये मानती हूँ कि आपके, आपके लिए क्या फ़र्क पड़ता है, हुआ है या नहीं हुआ उससे क्या फ़र्क पड़ता है।
हम्म,
कई लोग मुझे पूछते हैं कि रामायण, महाभारत, ये सारी स्क्रिप्चर्स, चा-, चाहे कोई पोएम किसी ने लिख दी, ऐसा तो नहीं है।
हम्म,
हो सकता है एंगल, देखिए सवाल उठाने को तो हम बहुत सारे सवाल उठा सकते हैं, लेकिन मेरी श्रद्धा ये कहती है, मेरा फेथ कहता है राम अयोध्या में हुए हैं, कृष्ण द्वारिका में हुए हैं, वो गोकुल में रहे हैं, ये मेरी श्रद्धा है।
हम्म। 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 हम्म।
और मेरे जीवन में फर्क किस चीज़ से आता है? देखिए मुझे क्या सोचना चाहिए, जैसे मैं एक इंडिया का सामान्य यंग पर्सन हूँ, सामान्य youth, तो मेरे लिए क्या मायने करता है राम किसी दस हज़ार साल पहले कोई हुए थे या पाँच हज़ार साल पहले कृष्ण हुए थे?
हम्म।
मैं मानती हूँ हुए थे, लेकिन अगर जिसको ये मन में क्वेश्चन है, मैं उनके लिए बात कर रही हूँ, उनके लिए क्या फ़र्क पड़ता है हुए थे या नहीं हुए थे, क्या फ़र्क पड़ता है?
हम्म। हम्म।
लेकिन उनके लिए ये ज़रूर फ़र्क पड़ता है कि कृष्ण का चरित्र कितना विराट था, कितना प्रभावी था कि पाँच हजार साल के बाद भी वो हमें प्रेरित करता है।
हम्म। हम्म।
राम का चरित्र कितना प्रभावी था, कितना इम्पैक्टफुल था कि वो हमें आज भी अच्छा इंसान बनने के लिए, अच्छी लाइफ जीने के लिए, परिवार के साथ कैसे रहना चाहिए, अब व्यापार करो तो उसमें भी हमारा क्या मनो स्थिति क्या होनी चाहिए, सब एंगल को टच करे, ऐसा कोई व्यक्तित्व हुआ है तो उसे उसे जानना चाहिए, मानना चाहिए और उससे हम क्या अपनी लाइफ में इनकलकेट करना चाहिए, हमारा ध्यान उसमें होना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म, बजाय इस चीज को साबित करने की हुआ है कि नहीं हुआ।
हाँ, देखिए जो साबित करता है ना, जो तर्क, तर्क सामने वाले को कंफ्यूज कर देता है, सामने वाले को निरुत्तर कर देता है।
हम्म।
जैसे आप मेरे को क्वेश्चन पूछोगे, मैं आपको और एक तर्क दूंगी, आप और एक और लॉजिक लाएंगे, मैं एक और उस पर लॉजिक लाऊंगी।
हम्म।
ये लॉजिक की लड़ाई चलती रहेगी, लेकिन लॉजिक से शांति नहीं मिलती है, लॉजिक से समाधान नहीं मिलता है।
हम्म। ट्रू। ट्रू।
लॉजिक एक समय पर, तर्क एक समय पर सामने वाले को निरुत्तर कर देता है, लेकिन वो समाधान नहीं देता।
हम्म।
लेकिन मैं ऐसा नहीं कहना चाहती कि तुम जीवन में लॉजिक रखो ही नहीं, तर्क रखो ही नहीं।
हम्म। हम्म।
यस, रखो।
हम्म। हम्म।
ये कहानियों को, कथाओं को तुम तर्क की कसौटी पर लाओ और फिर उसमें से जो तुम्हें समाधान मिलता है उसे तुम अपने जीवन में अपनाओ।
हम्म, तो जब कथाओं में कहानियां सुनते हो, या तो आप तर्क वितर्क करते रहो, पर इनका ये ओरेटर्स का ये कहना, और ये मैं भी मानता हूँ, जितने ओरेटर्स से मिला हूँ उनमें जो अच्छी बातें हैं जो आप अपने जीवन में उतार के अपने जीवन को परिवर्तित कर सकते हो ना, उस नज़रिए से अगर आप देखोगे तो फिर फर्क नहीं पड़ेगा कि भगवान राम थे या नहीं थे। dipali ji, जब आप कथाएं करती हैं, हम लोग सब इंसान हैं, इमोशंस होते हैं हमारे अंदर, तो मैं आपका एक एक्सपीरियंस जानना चाहता हूँ कि जब आप इतने सारी आपने कथाएं की हैं, हम जब डिस्कशन कर रहे थे, तो ऐसा कोई मोमेंट आया था जब आप खुद ही सोचे कि ये मैं क्या बोल दिया हूँ, जिसका इम्पैक्ट दूर दूर तक आपको ऑडियंस में दिखाई दे रहा होगा, आपके खुद, खुद के रोंगटे खड़े हो गए कि लिटरली you were emotional?
ऐसा कई बार होता है कि जब हम कथा करते हैं तब हमारे अंदर से कुछ ऐसा निकल जाता है, you know, जो हमने कभी सोचा ही नहीं होता।
हम्म।
नहीं, कोई चीज़ें होती हैं जो कभी आपने पढ़ी होती हैं या कहीं से सुनी होती हैं तो वो आपके अंदर एक रहती हैं सबकॉन्शियसली।
हम्म। हम्म।
लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं ना वो आपने कभी पढ़ी हैं, ना कभी आपने सुनी है, ना किसी से आपने वो उसके बारे में कोई जानकारी भी नहीं है, लेकिन ऐसा होता है कि उस मोमेंट पे क्या कनेक्ट हो गया कि वो चीज़ें निकल आती हैं।
हम्म।
और मैं मानती हूँ कि वो चीज़ें सबसे ज़्यादा लोगों के हृदय को छूती हैं और जब बोलते हैं तब हमारे हृदय को भी छूती हैं।
हम्म। तो ऐसा कोई मोमेंट आप शेयर करना चाहो?
जैसे एक बार आ, हमारी कथाओं में कभी-कभी क्वेश्चन आंसर सेशंस भी रहते हैं,
हम्म। हम्म।
तो उसमें एक व्यक्ति ने, कॉलेज गोइंग स्टूडेंट रहा होगा, उसने पूछा कि भगवान ने दुनिया बनाई, इसका आपके पास क्या लॉजिक है, क्या आप उसके बारे में क्या बताना चाहेंगे?
हम्म। हम्म।
तो वो जो जवाब मैंने आंसर किया वो मैं मानती हूँ मुझे भी इतना टच किया, और जो हज़ारों की तादाद में जो श्रोता,
हम्म। हम्म। वो तो हम भी सुनना चाहेंगे।
मेरा ये मानना है कि देखिए कोई अगर चीज़ है तो उसका बनाने वाला होना चाहिए। ये हमारी एक, ये हमने सुनी सुनाई, ये बहुत ही साधारण सी व्याख्या है कि कोई चीज़ है, अगर मकड़ी होती है, मकड़ी स्पाइडर क्या, राइट, तो अपना रहने का घर बनाती है, तो माल सामान कहीं लेने नहीं जाती, कहाँ से आता है?
हम्म, हम्म, हम्म। अपने अंदर से ही।
अपने अंदर से। वो उसका सलाइवा या क्या होता है, वो एक लिक्विड रिलीज होता है और वो उसको गूंथती चली जाती है, वीविंग करती जाती है मकड़ी, और अपना घर बन जाता है।
हम्म।
अब छोटा सा जंतु मकड़ी, उसमें इतनी ताकत है कि अपने रहने के लिए अपना घर, वो उसके लिए माल सामान कहीं बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने अंदर से ला सकती है। तो एक जो विराट कॉस्मिक एनर्जी जिसको हम भगवान कहते हैं, कोई अल्लाह कहे, कोई गॉड कहे, कोई भगवान कहे, ultimately it's a cosmic energy. तो कॉस्मिक एनर्जी में वो ताकत नहीं होगी कि पूरा ये सब बनाने के लिए जो भी चाहिए वो अपने आप से प्रकट कर सकते।
अच्छा, एक और चीज़ बताइए, जब आप बात कर रहे थे कि अभी थोड़ी देर पहले जब हम कम्युनिकेट कर रहे थे तो आपने भगवान अ, कृष्ण और हनुमान जी का नाम लिया। मैं थोड़ा इसके ऊपर भी बात कर लेना चाहता हूँ। इनके कैरेक्टरिस्टिक्स आपको बड़े अच्छे लगते हैं। तो पहले भगवान कृष्ण की बात करते हैं। ऐसा क्या समझ में आता है आपने जितना अभी तक उनको पढ़ा, पांच ऐसी चीज़ें जो भगवान कृष्ण की आपको लगती है कि कमाल है?
आज के youth को, आज की यंग जनरेशन को अपनी लाइफ कैसे जीनी चाहिए, कौन-कौन सी क्वालिटी हम में हो तो हमारी उन्नति हो सके, हमारा इवोल्यूशन हो सके, हमारा विकास होना हो सके, ऐसी सारी क्वालिटी एक कैरेक्टर में मिल जाए तो वो श्री कृष्ण है। He is a dancer, he is a musician, he is a good lover, he is a good family man, he is a good son, he is a good businessman, he is a good political scholar.
hmm. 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 hmm.
पूर्ण पुरुषोत्तम हम कहते हैं श्री कृष्ण को, हम पूर्ण पुरुषोत्तम कहते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
कृष्ण ने क्या किया, महाभारत के युद्ध में पहले ही दिन गीता का ज्ञान अर्जुन को देने की शुरुआत की।
हम्म।
तो स्टार्ट कहाँ से हुआ? अर्जुन कहता है कि ये जो सामने खड़े हैं वो तो सब मेरे अपने हैं, कोई मेरे दादा लगते हैं, कोई पितामह लगते हैं, कोई भाई लगते हैं, कोई चाचा लगते हैं, कोई मेरे गुरु हैं, और इन सब से मैं, इनके साथ मैं पला बड़ा हूँ, इन्होंने मुझे बड़ा करने में योगदान किया, आज मैं जो भी हूँ इनकी वजह से हूँ, और अब इनके सामने मैं तलवार उठाऊंगा, गांडीव उठाऊंगा, तो ये प्रॉब्लम है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हताश हो चुका है, निराश हो चुका है, डिप्रेस हो चुका है। तो पहले पूरे अध्याय में श्री कृष्ण अर्जुन को सिर्फ बोल नहीं देते, बोल नहीं देते, तुम खाली हो जाओ,
हम्म।
तुम बोलते जाओ। पहले अध्याय में श्री कृष्ण ने कहीं भी अर्जुन को इंटरप्ट नहीं किया, पहले सामने वाले को बोलने दो। Is the best psychologist. अगर तुम्हें किसी की समस्या का समाधान ले देना है तो तुम्हें उससे सुनना पड़ेगा।
अब हम चलते हैं हनुमान जी की तरफ, जिन्हें आप, हम सब चिरंजीवी कहते हैं, जो ऐसा लगता है कि अभी भी जिंदा है, हमारे बीच ही हैं। आपने हनुमान जी का नाम लिया, तो उनमें क्या क्वालिटीज आपको नजर आती हैं?
हनुमान जी के प्रति हम सबको फैसिनेशन होता है या श्रद्धा होती है, वो इसलिए नहीं कि वो बहुत बड़े बलशाली थे, एक गदा में सबको ख़त्म कर देते थे।
हम्म।
इतना बल था उनमें कि रावण को मारने के लिए भगवान राम को जाना नहीं पड़ता।
हम्म।
कि जब सीता जी अशोक वाटिका में थी, जब रावण ने हरण कर करके लाए थे सीता जी को, तब हनुमान जी गए थे सीता जी को ढूंढने और देखा कि अशोक वन में पेड़ के नीचे सीता जी बैठी हुई हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जो ठान लिया होता तो हनुमान हाँ लेके आ जाते, उनको ज़रूरत नहीं पड़ती कि वहाँ से जाके पूरी एक्सरसाइज, फिर रावण को मनाना कि तू सीता जी को भगवान को सौंप दे तो ये युद्ध नहीं होगा, फिर वापस जाना।
लेके आ जाते। हम्म।
उन्होंने अपनी एक मर्यादा रखी कि जो चीज़ जिसको सुहाए उसी को करनी चाहिए। मैं यहाँ एक दूत बनकर आया हूँ तो मैं एक दूत की हैसियत से यहाँ ऑपरेट करूँगा।
हम्म। हम्म।
You know, एक होता है ना कि हमारे हम हम सबको अपनी एक बाउंड्री में रहना चाहिए।
ट्रू।
सो वो बहुत ही ब्यूटी, इतना बल होने के बाद भी एक संयम होना, अपने बल पर संयम रखना, वरना नहीं सोचते कि इसका तो मैं खत्म कर दूं रावण को।
हम्म। हम्म। हम्म।
अपने आप को कंट्रोल करना,
हम्म। जब राम जी के साथ वो सीता जी को लेने जाते हैं तो बहुत सारे लोग राम जी को देखना चाहते हैं, पर देख नहीं पाते क्योंकि जनता बहुत पीछे, बच्चे भी देखना चाहते हैं कि राम जी कैसे दिखते हैं, तो हनुमान जी अपने आप को बड़ा कर लेते हैं और कंधे पे बिठाते हैं उनको। एंड दैट वाज मतलब रोंगटे खड़े कर देने वाला वो सीन था।
रोंगटे खड़े करने वाला है।
बट इसके अलावा अगर हम बात करें हनुमान जी की, ये जो संयम वाली बात आपने बताई कि वो इतने शक्तिशाली होने के बावजूद भी उनमें संयम था कि शक्ति को कहाँ इस्तेमाल करना है, कहाँ नहीं करना, उसके अलावा आपको क्या लगता है कि हनुमान जी में क्या था?
हनुमान चालीसा की एक बहुत ही प्रसिद्ध चौपाई है, सूक्ष्म रूप धरी सिंह भी दिखावा, विकट रूप धरी लंक जलावा।
हम्म। सिंह दिखा लंक जरावा। हम्म।
तो हनुमान जी में वो एडेप्ट एडेप्टेबिलिटी है।
हम्म।
आजकल बड़े बड़े कॉरपोरेट्स में बड़े बड़े सेमिनार्स होते हैं, बड़े बड़े मोटिवेशनल स्पीकर्स आते हैं कि हमको एजाइल रहना है, एडप्टिव रहना है, हमको चीज़ें लर्न, रीलर्न, अनलर्न, वापस लर्न, ये सब करना है।
हम्म। ट्रू।
तो उसका सबसे बड़ा पर्सोनिफाइड कैरेक्टर है वो हनुमान जी है। वो जैसी भी सिचुएशन है उस अकॉर्डिंग अपने आप को ढाल देते थे।
तो अ, एक कमेंट्स पढ़ रहा था मैं, जनरली आजकल का youth हर बार तार्किक बातें करता है, तो उनको हर बात की सत्यता चाहिए। तो जैसे एक कमेंट पढ़ रहा था उसमें लिखा हुआ था कि हम इतने बड़े-बड़े स्टैचूज़, जैसे अ, कई जगह देखा होगा आपने अ, महान पुरुषों के स्टैचूज़, श्री राम के स्टैचूज़, मंदिर भी बन रहा है अयोध्या के अंदर, अ, गुजरात में भी श्री अ, सरदार वल्लभ भाई पटेल की इतनी बड़ी मूर्ति बना दी जिसमें 3-4 हज़ार करोड़ रुपए लगा दिए। तो जनरली उसमें नीचे स्टेटमेंट आता है youth का, उनको तो you know तर्क वितर्क करना है तो उसमें लिखा होता है नीचे कि आप इतना खर्चा कर दियो, इससे बढ़िया तो हॉस्पिटल बना देते या बाकी चीज़ें जो ज़रूरत को गरीबों को बांट देते, ये क्यों बनाए, ये मंदिर क्यों बनाए, तो क्यों खर्चा कर रहे हो।
राइट।
इसका क्या जवाब दोगे आप जब आपसे अगर एक ऐसा कोई सवाल पूछे?
बननी चाहिए, क्यों नहीं बननी चाहिए?
हाँ, बिल्कुल।
किष्किंधा के बगल का जो ये एरिया है और जहाँ पे हनुमान जी बिलोंग करते हैं वहाँ पे उनकी होनी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं मानती हूँ ये सारी प्रतिमाएं, ये सारे स्मारक, ये सारे मॉन्यूमेंट्स होने चाहिए।
हम्म। हम्म।
क्यों? क्योंकि हमें ये याद दिलाता है हम किससे कनेक्टेड हैं, हम किसके वारसदार हैं, हम हमारी लीनिएज क्या है, हमारी हमारी परंपरा क्या है, हमारी हिस्ट्री क्या है, हमारी अस्मिता क्या है।
हम्म।
और जब हम अपनी हिस्ट्री को भूल जाते हैं तब हमारे अंदर अपने सेल्फ एस्टीम भी कम हो जाती है।
क्या बात है, क्या बात है। अब हम एक काम करते हैं, क्योंकि आपने भगवान कृष्ण, हनुमान जी और आप शिव, शिव कथा भी करती हैं, तो आपने बहुत सारे स्क्रिप्चर्स, स्क्रिप्चर्स पढ़ रखे हैं, तो youth की कुछ प्रॉब्लम्स लेते हैं हम लोग जो भी youth को हैं, और अगर आप उनको एड्रेस कर पाओ अपनी अ, कथाओं के माध्यम से या फिर श्लोकों के माध्यम से जो आपने गीता में पढ़ा, उनके माध्यम से, तो मज़ा आ जाएगा। जैसे पहला प्रॉब्लम जो सबसे ज़्यादा बड़ा है आज के टाइम पे, अ, युवावस्था आ जाती है, तेरह, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, यंग जनरेशन, मतलब इतनी समझ हो गई है, उस टाइम पे रिलेशनशिप पे आने लगता है, बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड, और उसके बाद आप मान के चलिए कि 100 में से 99 लोग ऐसे, ए, निन्यान-, 99 बच्चे ऐसे हो गए हैं, और उसके बाद उसमें से 90 बच्चे ऐसे होते हैं जो उसके चक्कर में अपना करियर ख़राब कर लेते हैं, आगे कुछ सोच ही नहीं पाते, कुछ बन नहीं पाते, अपनी एबिलिटीज़ को देख नहीं पाते। पहले, अ, इतनी यंग एज में आजकल जो हो रहा है, इनफैक्ट काफ़ी, अ, डराने वाले आंकड़े हैं ये, गु-, अ, जो बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाला जो सीन चल रहा है और उसके अलावा फिर अपना करियर ख़राब करने वाला सीन चल रहा है, इसको कैसे एड्रेस करोगे आप? आपसे, आपसे कभी ये सवाल पूछा गया?
देखिए,
हम्म।
When a person hits puberty, तो जैसे शरीर में कुछ बदलाव आते हैं, हॉर्मोन्स चेंज होते हैं, तो इसका इम्पैक्ट मन पे भी आता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो आकर्षण होना, अट्रैक्शन होना, to be attracted towards a person is very normal होता है।
हम्म। hmm. hmm. हम्म।
और अगर तुम किसी को ये बोलो कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, सारे पेरेंट्स को यही चिंता होती है और वो करते भी हैं, लेकिन कोई मानता है?
हम्म। हम्म।
Because वो अट्रैक्शन का फोर्स आपने भी और हर यंग एज के लोग ने ये महसूस अपनी लाइफ में कभी ना कभी किया होता है कि वो फोर्स अट्रैक्शन का इतना पावरफुल होता है कि उसके सामने सब ढह हो जाता है।
हम्म। हम्म। होता है। हम्म। लेकिन इसमें एक तर्क और देते हैं आजकल के बच्चे, वो मैं आपको बताता हूँ फिर आप बताइएगा कि जब हम बात करते हैं कि घर में कृष्ण भगवान की पूजा हो रही है, कृष्ण भगवान की तो 16,000 रानियां थी, हम एक भी नहीं बना सकते क्या?
वो उसको बाद में रखो, मैं उसका इंटरेस्टिंग जवाब दूंगी।
<laughs> अच्छा।
वो रखो रखो, वो it's a very nice question, I will give it to that.
हाँ, ठीक है। hmm, hmm.
वो लोगों को स्पेशल रखना, अभी इस पे फोकस करते हैं।
हम्म। हम्म। ठीक।
To be attracted towards a person is very normal. आप किसी को बोलो कि नहीं होना है, वो काम नहीं करता।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो अट्रैक्शन का फोर्स ही इतना पावरफुल होता है कि उसके सामने सारी मोरालिटी ढह हो जाती है।
हम्म। हम्म।
एनर्जी वहाँ पे खर्च करो, अपने इमोशन वहाँ पे खर्च करो जो वो व्यक्ति, वो इंसान तुम्हें कहीं पहुँचाए।
हम्म।
अगर ये एक थंब रूल I guess अगर आप अपनी लाइफ में इनकलकेट कर लेते हैं, most of the problems will be solved.
हम्म। हम्म, तो मतलब ये अट्रैक्शन बुरा नहीं है, but the thing is temporary नहीं होना चाहिए। बस ये मुझे ऐसा लगता है कि आप जिसको भी अपना, अपना गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड या जीवन साथी चुनते हो, वो आपको प्रोग्रेस करवाए, ऊपर की तरफ लेके जाए, तो that would be great. पर आपसे सवाल है कि यंग एज में से तो आप भी निकली हैं, तो आपको ऐसा कभी अट्रैक्शन नहीं हुआ?
Right, हुआ है, क्यों नहीं हुआ यार?
हम्म।
क्या हुआ, मतलब ऐसा नहीं था कि तो क्रश नहीं होते थे जो नॉर्मल हम स्कूल में, कॉलेज में, स्कूल्स में, कॉलेज में ये कभी बना नहीं, जो स्कूल्स में होते हैं तो क्रश तो नॉर्मल सी चीज़ है।
हम्म। हाँ। हम्म, हम्म। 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 हम्म।
तो देखिए अब मोबाइल के ज़माने थे नहीं,
हम्म।
सोशल मीडिया था नहीं, तो काफ़ी चीज़ें मन में ही मन में रह जाती थी और वो इतना पावरफुल होता भी नहीं।
हम्म। हम्म।
फ्रेंकली स्पीकिंग, वो जो हर इंसान उस एज में निकलता है तो somebody you you tend to like someone, उसकी कुछ चीज़ें आपको अच्छी लगती हैं, कुछ चीज़ें मोहित करती हैं, और दो चार दिन से एक आध महीना जब उससे तुम दूर हट जाओ तो मन में याद भी नहीं रहता।
हम्म। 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 हम्म।
So with time it gets diluted.
हम्म। अगला प्रॉब्लम लेते हैं। youth की अगली प्रॉब्लम है स्ट्रेस। बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है। इनफैक्ट वो प्रॉब्लम कहाँ से जनरेट होती है? एक्सपेक्टेशन से जनरेट होती है।
जिस सोसाइटी में हम जी रहे हैं उसमें पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशंस हैं, उस एक्सपेक्टेशंस को जब आसपास के लोगों को पता लगता है तो वो अपनी एक्सपेक्टेशंस बनाने लगते हैं और थोपने लगते हैं कि क्या हुआ, क्या हुआ, तो बेचारा और मरने लगता है जब वो रिजल्ट नहीं दे पाता, उसमें और ज़्यादा स्ट्रेस आने लगता है और लाइफ में मुरझा जाता है। मतलब जो चीज़ वो कर सकता था, अपनी तरफ से अच्छा कर सकता, जिसके लिए शायद वो बना था, वो तो बाहर निकल के आता ही नहीं है और वो एक्सपेक्टेशंस वो बोझ में ही मर जाता है। उससे स्ट्रेस लेवल ज़्यादा बढ़ रहा है, मुझे ऐसा लगता है। उसका क्या निवारण है?
सो, मैं इसका बहुत छोटा सा जवाब देना चाहूँगी।
हम्म।
हमारी लाइफ में स्ट्रेस इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि हम अपने काम को ड्यूटी की तरह लेते हैं, ब्यूटी की तरह नहीं लेते।
हम्म। अरे वाह!
अगर जब तुम अपने काम को ब्यूटी की तरह लोगे तब चीज़ें लाइफ में चेंज हो जाएंगी।
हम्म। हम्म।
ड्यूटी की तरह लोगे तो वो काम आपको खा जाएगा, लेकिन आप अगर उसको ब्यूटी की तरह लोगे तो आप उसमें खो जाओगे।
हम्म। हम्म।
और जो ब्यूटी की तरह लेते हैं, जो काम में खो जाते हैं, वही कुछ कमाल करते हैं।
हम्म।
सो, एक तो बात यह है कि जो भी करो प्यार से करो, पैशन से करो। दूसरा, हमारा सबसे ज़्यादा स्ट्रेस क्या रहता है, इसका रिजल्ट क्या आएगा, परिणाम क्या आएगा, कॉन्सिक्वेंसेस क्या आएंगे।
हम्म।
और ये बात मैं आई एम श्योर हम सब ने भी गीता में पढ़ी है, कर्मण्येवाधिकारस्ते। और दूसरा स्ट्रेस कहाँ से जनरेट होता है?
हम्म।
अ, जब हम कुछ करते हैं तब करने से पहले ही हम उसका परिणाम क्या होगा, उसका रिजल्ट क्या होगा, उसकी चिंता ज़्यादा करते हैं बजाय हमारी परफॉर्मेंस के।
हम्म। हम्म।
हमारा ध्यान हमारे परफॉर्मेंस में नहीं होता, हमारे एफर्ट्स में नहीं होता, हमारे काम पे नहीं होता, रिवॉर्ड पे होता है।
ट्रू।
और रिवॉर्ड ब्रिंग्स स्ट्रेस। क्या हुआ अगर मैंने जो सोचा है वो नहीं हुआ तो?
हम्म।
तो फोकस एफर्ट से निकल गया, काम से निकल गया और रिवॉर्ड में चला गया।
हम्म।
गीता में भी भगवान यही कहते हैं कि तुम्हारा अधिकार तुम्हारे एफर्ट्स पे है, तुम्हारा अधिकार तुम्हारे काम पे है, फल पे नहीं है।
हम्म। अगली प्रॉब्लम की तरफ चलते हैं, वो है क्रोध, गुस्सा, मतलब एंगर। ये, अ, ये एक ऐसी चीज़ है जो कि डिप्रेशन भी लेके आती है। एक तो कोई भी काम ढंग से नहीं हुआ, उसकी वजह से एक अंदर एंगर जनरेट होता है और एंगर है ना आपको अंदर से भी खाता है। और इंसान जो गुस्सा कर रहा है, सामने वाले तो कितना फ़र्क पड़ेगा पता नहीं, लेकिन वो खुद को नुकसान बहुत ज़्यादा कर रहा होता है। और ये मैंने भी बहुत फ़ील किया है इस चीज़ को, बहुत, अ, कभी-कभार अगर गुस्सा आता है तो मैं फ़ील करता हूँ मेरी बॉडी में एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है, वो सबके साथ होता है, उससे कैसे बाहर निकले?
देखिए, ये दर्द से तो हम भी निकल चुके हैं। तो ये क्रोध वाले, गुस्से वाले चैप्टर ने तो मुझे भी बहुत परेशान किया है, to be honest, in my earlier life.
हम्म। hmm. हम्म।
गुस्सा एक ऐसा जहर है which I have realised with time.
hmm.
गुस्सा एक ऐसा जहर है
हम्म।
जो हम खुद पीते हैं और एक्सपेक्ट करते हैं कि सामने वाला मरेगा। ऐसा नहीं होता।
हम्म।
जो जहर पीता है वो मरता है। तुम जिस पे गुस्सा कर रहे हो, ठीक है, उसको थोड़ा इम्पैक्ट होगा।
हम्म। हम्म।
देखो उसकी भी लाइफ में क्या इम्पैक्ट होगा वो हम नहीं जानते।
हम्म।
कई बार सामने वाले को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, उससे हमें और ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। और कई बार सामने वाले की भी मेंटल हेल्थ डिस्टर्ब हो जाती है।
हम्म।
सो वो एक सेपरेट चैप्टर हो गया।
हम्म।
बात हम करते हैं अपनी।
हम्म।
तो गुस्सा हम करें तो सामने वाले पे इम्पैक्ट हो या ना हो, सबसे पहला इम्पैक्ट तो हमारे ऊपर होता है। तो वो एक ऐसा जहर है जो पीता है वो मरता है, वो पहले मरता है।
हम्म। हम्म। अच्छा, ठीक है, ठीक है। सो फाइनली आपने कहा कि गुस्सा तो आएगा, लेकिन उसे कंट्रोल कैसे करें? तो आपके पास कोई उसके उपाय हैं तो प्लीज़ वो बताइए। और दूसरा मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि क्या इसमें spirituality यानी कि आध्यात्म मदद करता है? आपकी कितनी मदद की उसने?
देखिए, क्रोध एक एनर्जी है, गुस्सा एक एनर्जी है।
हम्म। हम्म।
मैं ये नहीं कहूँगी कि गुस्सा बिल्कुल बेकार चीज़ है।
हम्म। हम्म।
कई लोग बोलते हैं ना कि आ, काम, क्रोध, लोभ, ये सब बेकार चीज़ें हैं, लाइफ में से हटा दो।
हम्म।
तुम चाहे कितना भी बोलो, बोलने के लिए तो अच्छी बातें हैं, लेकिन चीज़ें प्रैक्टिकल भी होनी चाहिए।
ट्रू।
तुम कितने भी मेहनत कर लो, काम, क्रोध, लोभ, इसको जीवन में ज़ीरो नहीं कर सकते, नील नहीं कर सकते।
हम्म। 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 हम्म।
तो क्या करना चाहिए? है तो ये एनर्जी, तीनों एनर्जी बड़ी काम की हैं, काम, लस्ट, डिजायर्स, सेक्स, बड़ी कमाल की एनर्जी है।
हम्म। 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 हम्म।
अगर सही जगह उसको चैनलाइज किया तो उससे बड़ा कमाल हो सकता है।
हम्म।
और अगर उस वो एनर्जी को तुमने बिल्कुल चैनलाइज नहीं किया तो एनर्जी तुम्हें बर्बाद भी कर सकती है। So it's an energy.
True, true,
वो वो एनर्जी है जिससे मैं और आप सब पैदा हुए हैं।
true,
पूरी सृष्टि वो एनर्जी के बलबूते पर चल रही है।
true, true.
It's a powerful energy. क्रोध is a powerful energy too. क्रोध भी जीवन में ज़रूरी है, लेकिन कहाँ करना चाहिए?
हम्म।
हम कौन कौन सी बात में कर कर बैठते हैं? सब्जी में नमक कम है, आज लेट क्यों आए, आज वो क्यों, ये सारी परचूरण चिल्लर नहीं होते, एक रुपए के सिक्के, दो रुपए के सिक्के, ये वाला है।
हम्म। हम्म।
क्रोध बड़ी नोट में होना चाहिए, दो हजार की नोट, पाँच सौ की नोट, ऐसा होना चाहिए।
हम्म।
चिल्लर नहीं, बड़ी नोट।
हम्म।
मतलब क्रोध काम का है।
हम्म।
जब कोई चीज बहुत ही खराब हो रही है, कोई अत्याचार कर रहा है, कोई इनजस्टिस कर रहा है, कोई खराब चीज कर रहा है, और तब भी तुम चुप रहोगे तो ये तो उससे भी बड़ा इनजस्टिस है, तो ये तो बड़ा अधर्म है।
हम्म। हम्म।
तो वहां पे अपना क्रोध चैनलाइज करो कि जिससे एट लार्ज सबका फायदा हो। बड़ी चीजों में गुस्सा वो फायदेमंद है।
हम्म। हम्म।
और बात करूं कैसे spirituality हेल्प करती है, देखिए, कभी कभार जैसे हमें गुस्सा आया द मोमेंट किसी ने हमारे साथ कुछ ऐसे बिहेव किया, we didn't like it and we just explode, ये एक वो तरीका हो सकता है।
हम्म।
या फिर दूसरे जो संभल के जीने वाले लोग, सयाने लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, उनको बहुत गुस्सा आया और वो बोलते हैं कि अब मैं चुप हो जाऊंगा। इसका मतलब वो इमोशनली इंटेलिजेंट है, उसको पता है कि अभी मैं बोलूँगा तो कुछ गंदा बोल जाऊंगा और सामने वाले को और हर्ट हो जाएगा, हमारा रिलेशनशिप खराब हो जाएगा या फिर और कोई नुकसान हो जाएगा। तो वो इमोशनल इंटेलिजेंट इतना है कि वो उस टाइम पे चुप रहता है, लेकिन जब चुप रहा तो अंदर फ्रस्ट्रेशन बढ़ रहा है, क्योंकि अंदर जो है वो तो निकल नहीं रहा।
क्या करे? हम्म।
एक तरफ तुम बोल भी नहीं सकते और अंदर फ्रस्ट्रेशन। मैं मानती हूँ वहाँ पे spirituality काम करती है, वहाँ पे स्टेबिलिटी spirituality हमारे जीवन में लाता है कि जब तुम इमोशनली वल्नरेबल हो लेकिन तुम संभलना चाहते हो, बट अंदर, अंदर से नेगेटिव हो, सामने वाले का अच्छा तुमने कर दिया लेकिन तुम्हारे साथ बुरा हो रहा है, तो उस मोमेंट पे अगर spirituality, अगर इंसान के अंदर spirituality है तो वो अपने आप को स्टेबल कर पाएगा, शांत कर पाएगा, तो ना वो फ्रस्ट्रेट हो पाएगा और बाकी तो जो क्रोध ना करने से जो बेनिफिट है वो तो है ही।
बहुत बढ़िया। हम्म। हम्म। हम्म।
तो spirituality ऐसी चीज़ों में काम करती है।
क्या हम्म, बाप रे! एक तो जो कथा आप सुनाते हो वो मंत्रमुग्ध करने वाली चीज है। मैं आप समझ पा रहा हूँ कि कथाओं में इतनी भीड़ क्यों है आपके। फाइनली एक और समस्या है youth की, वो है सोशल वैलिडेशन। ये समस्या धीरे-धीरे इतनी बढ़ते जा रही है कि अब पूछो मत।
राइट
मुझे ऐसा लगता है कि सोशल मीडिया पे आने वाले वक्त में व्यूअर्स कम होंगे, क्रिएटर ज़्यादा होंगे। और मुझे ऐसा भी लगता है कि किसी दिन इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब व्यूअर्स को पैसा दे रहे होंगे, तुम देख लो। <laughs> क्रिएटर बढ़ते जा रहे हैं। बट उसमें एक समस्या बहुत है सोशल वैलिडेशन की। आप फोटो डाल रहे हो, इंतज़ार करते हो, डालते ही देखते हो किसने लाइक किया, किसने नहीं किया, किसने क्या कमेंट किया। कभी कभार वो उल्टा भी पड़ जाता है। मुझे ऐसा लगता है कि इन्फ्लुएंसर बनना आसान है, लेकिन उसके बाद बहुत जर्नी है एक, उसको मेंटेन करना हार्ड है।
राइट।
और जब ऐसा कुछ उल्टा सीधा हो जाए, उसके बाद जब पब्लिक नीचे गलत लिखती है, गालियाँ निकालती है, तो ऐसी चीज़ें तो हमारे प्रधानमंत्री तक को देखनी पड़ जाती हैं। बड़ा पक्का बनाया उन्होंने अपने आप को, बट कई बार लोग टूट जाते हैं। ऐसा उन्होंने एक्सपेक्ट नहीं किया होता कि मुझे इसकी ये कीमत भी चुकानी पड़ सकती है। तो वो सोशल वैलिडेशन और सोशल ये सोशली जो हो रहा है, जिसका इम्पैक्ट एक्चुअली हमारे यहाँ तो बीमारी नहीं मानते स्ट्रेस को, जबकि ये बहुत बड़ी बीमारी है, लोग उससे मरते हैं।
कॉर्पोरेट में लीव्स नहीं मिलती, जैसे फिजिकल इलनेस की लीव मिलती है, बुखार आया लीव मिलेगी, पेट में दर्द है लीव मिलेगी, यहाँ पे दर्द है तो नहीं मिलती, बड़ा प्रॉब्लम है।
हाँ। हाँ। एग्जैक्टली, बहुत प्रॉब्लम है। सोशल वैलिडेशन से कैसे बाहर निकले आज का youth?
देखिए, वैलिडेशन की जो हमारी नीड है, अर्ज है, वो एक सोशल अर्ज है और वो हमेशा से रहेगी।
हम्म, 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 हम्म,
मैं चाहे कितना भी हम बोल लें, कोई कितना भी ज्ञान दे दे, वैलिडेशन एक ऐसी चीज़ है वो आप भी रिलेट कर पाओगे और मैं भी कर पाऊंगी।
हम्म,
हर कोई, हमें वैलिडेशन चाहिए। लोग क्या बोलते हैं उससे हमें फ़र्क पड़ेगा। कोई कितना भी बोल ले कि लोग तो बोलने वाले बोलते हैं, बोल, फ़र्क मत लाओ, अपने कुछ पड़ता है, लेट्स बी रियल, पड़ता है।
पड़ता है। हम्म।
तो लोग कुछ बोलते हैं उसका फ़र्क पड़ता है, ये बात फैक्ट है, लेकिन वो लोग कौन होंगे वो डिसाइड हमें करना चाहिए।
फाइनली कुछ आखिरी सवाल, उसके बाद फिर हम अपने अगले राउंड की तरफ चलेंगे। आपके हिसाब से जीवन का ध्येय क्या होना चाहिए? आपने, आपने जितनी जर्नी अभी तक जी है उसके हिसाब से आपको क्या लगता है? क्योंकि आप ही ने कहा कि हम लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए आए हैं, क्या करें?
तो मैं ये मानती हूँ कि हमारा जीवन का ध्येय ये होना चाहिए कि जब हम अपने एंड पे हों तब हमें फक्र हो कि हम क्या जिए।
हम्म, हम्म,
Forget about the material achievements. मैं ये नहीं मानती कि उसमें कुछ गलत है।
हम्म,
ये भी एक बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन है कि जो लोग आध्यात्मिक होते हैं, मतलब आध्यात्मिक होना मतलब स्पिरिचुअल होना मतलब तुम पैसा छोड़ो, करियर छोड़ो, परिवार छोड़ो, बस राम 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 करते रहो।
हम्म,
और प्राय जनरली ऐसा होता है कि जो बहुत ही स्पिरिचुअल, सो कॉल्ड स्पिरिचुअल होने की बातें करते हैं, वो पैसे को गाली देते हैं। नहीं, पैसा इंपॉर्टेंट है, मटेरियल सक्सेस इंपॉर्टेंट है, मटेरियल अचीवमेंट्स इंपॉर्टेंट है, पर कितनी?
हम्म,
जितनी एक गाड़ी में पेट्रोल की इंपॉर्टेंस होती है उतनी हमारी लाइफ में पैसे की इंपॉर्टेंस है।
हम्म,
कोई गाड़ी पेट्रोल के बिना नहीं चलती, राइट? ऐसे ज़िंदगी भी पैसे के बिना नहीं चलती, पैसे चाहिए।
ट्रू। हम्म,
गाड़ी पेट्रोल के बिना नहीं चलती, ये बात सत्य है, लेकिन गाड़ी चलाने का मोटिवेशन सिर्फ यही है कि तुम घर से गाड़ी निकालोगे और मैं जब पेट्रोल पंप में जाऊँ पेट्रोल भरूं, बस यही।
नहीं।
नो, वो एक जरिया है, that's a channel, that's a माध्यम, उसके द्वारा तुम जर्नी कर रहे हो।
हम्म, हम्म,
इंपॉर्टेंट है, बस कितना इंपॉर्टेंट है कि वो जर्नी में तुम्हें हेल्प करे, तुम्हारी लाइफ को इजी बनाए, तुम स्पीड से जा सको उतनी।
हम्म, हम्म,
बाकी कोई इंसान आपको कभी ऐसा मिला है कि जिसका मोटिवेशन यही हो कि बस पेट्रोल भरूं इसलिए गाड़ी चला रहा हूँ?
हम्म,
कितनी पागलपंती वाली बात है।
ट्रू।
तो पैसा भी चाहिए, बहुत सारा चाहिए, कितना?
हम्म,
जितना हम अच्छा कंफर्टेबली लाइफ जी सके उतना। बट सिर्फ पैसा कमाना, मैं तो ये कहती हूँ कि जिसके पास सिर्फ पैसा हो और पैसे के अलावा कुछ भी ना हो, दुनिया का सबसे बड़ा गरीब है।
हम्म,
जिसके पास सिर्फ पैसा है और उसके अलावा कुछ नहीं है, वो दुनिया का सबसे बड़ा गरीब।
और
पैसा कमाना एक चीज है, लेकिन सिर्फ पैसा ही कमाना ये अलग चीज है।
हम्म, true.
So see the difference.
Hmm, finally आखिरी सवाल लेते हैं सेगमेंट का।
अ, जैसे आज का youth है, जितने सोशल मीडिया पर हैं लोग और सोशल वैलिडेशन से लेके तथ्य मांगते हैं हर चीज़ के लिए, तार्किक बुद्धि का इस्तेमाल करते हैं। उसके बावजूद भी इतना अ, जो स्कूली हमारी पढ़ाई है वो पुरानी कथाओं के ऊपर है भी नहीं। हमारे स्कूल्स में उनके बारे में पढ़ाया भी नहीं जाता।
Right
लेकिन उसके बावजूद भी जब भी जैसे पेंडेमिक के टाइम पे रामायण को टेलीकास्ट किया गया, फिर से
it it broke all the records. वो क्या बोलते हैं, जीओटी, गेम ऑफ थ्रोन्स का रिकॉर्ड भी राइट।
एग्ज़ैक्टली। हाँ। ब्रेक कर दिया। तो इतना फैसिनेशन आज भी उस चीज़ को लेके जबकि स्कूल्स की किताबों में भी नहीं है। क्या ऐसा क्या आकर्षण है उसका? कारण क्या है?
सिंपल सी बात है, बच्चों के लिए तो वो मैजिक है और मैजिक फैसिनेट करती है।
हुँ। हुँ। हुँ।
मेरा तो ये मानना है कि जो हमारे स्क्रिप्चर्स में है, कहीं भी मैजिक की बातें नहीं। जो रामायण है, महाभारत है, उसमें जितनी भी भगवान की लीला है उनको अलग शब्दों में डिकोड किया गया है, एनकोड किया गया है,
हुँ।
लेकिन कहीं पे भी मैजिक नहीं है। जैसे भगवान राम ने जो सेतु बनाया है, it's not magic, it's a man made pool, it's quite possible.
हुँ।
आज बन रहे हैं, कोई कोई ताजुब नहीं है लोगों को, लेकिन ताजुब ये हजारों साल पहले ये बना, तो गर्व लेने की बात है कि स्टार्ट वहाँ से हुआ सबसे पहला, लेकिन इम्पॉसिबल टास्क नहीं है।
हुँ।
वो बोलते हैं ना कि भगवान ने एक बाण मारा और ऐसा कुछ नहीं है, it was man made pool.
hmm.
So जो बातें पुराणों में है या जो स्क्रिप्चर्स में है वो तब थी, वो आज भी उतनी रिलेवेंट है। इसीलिए हमारे यहाँ जो ये कथाएँ हैं उनको सत्य कहा जाता है। सत्य नॉट इन द सेंस कि वो इस डेट को कभी ये हुए थे, नॉट इन दैट सेंस। सत्य किसको कहते हैं? जो शाश्वत हो, जो एटर्नल हो, जो कल भी सच था, आज भी रिलेवेंट है और कल भी रिलेवेंट रहेगा, वो सत्य होता है।
हुँ।
जो एक समय में रिलेवेंट होता है और आज रिलेवेंट नहीं होता, वो सत्य नहीं कहा जाता।
हुँ।
तो हमारे यहाँ इसीलिए सनातन धर्म के आगे शब्द लगता है सत्य सनातन धर्म की जय, हम बोलते हैं, जयकारा लगाते हैं।
हुँ।
क्यों? क्योंकि ये जो सनातन एटर्नल इथोज हैं, प्रिंसिपल्स हैं, जो सिद्धांत हैं, जो ये कथाओं के माध्यम से हमारे सामने व्यक्त होते हैं, वो ऐसा नहीं कि कभी पाँच हजार साल पहले ही वो रिलेवेंट था, वो आज के टाइम में और दस हजार साल के बाद भी रहेंगे।
हुँ। हुँ।
इसलिए हम उसको सत्य सनातन, सनातन जो ना कभी पुरातन था और ना कभी नूतन है, वो सनातन एटर्नल रहता है। सो ये फैसिनेट इसीलिए हमारी कथाएँ हमें करती रहती हैं।
हुँ। क्या बात है! वैसे तो ये आखिरी सवाल था, पर मैं सोच रहा हूँ आखिरी 2 सवाल और ऐड कर देता हूँ इसमें। अम, बड़ा अच्छा बोलती हैं आप, बड़ी ज्ञानी हैं, बड़ी नॉलेजेबल पर्सन हैं आप और लिटरली एक ऑरा है आपका, बहुत पॉजिटिव ऑरा है। आपसे मैं आप जो 2 सवाल पूछने वाला हूँ, वो मोस्ट क्रिटिकल क्वेश्चन आपके लिए हो सकते हैं। पहला सवाल, आपने थोड़ी देर पहले कहा कि आप सिंगल हैं, तो आपके शादी के बारे में क्या विचार है? इसी में एक चीज़ ऐड करता हूँ मैं, मतलब आप शादी करेंगी नहीं करेंगी, क्या सोचा है? दूसरा, अगर आपकी आंसर है हाँ शादी करनी है, तो आपको क्या ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है? क्योंकि आप देखो नॉलेजेबल बहुत ज़्यादा हो, इतना, इतना लेवल किसी को मेंटेन करना, आपका, आपकी चॉइस क्या है? क्या आप कि आप कॉम्पिटिटिव पर्सन ढूंढ रही हैं कि नहीं ठीक है प्यार करने वाला होना चाहिए? इस ये दो चीज़ का आंसर।
देखिए, रिलेशनशिप की मैं अभी जनरल बात कर रही हूँ, फिर मैं अपने पर्सनल जो भी है वो मेरा अपना भी बताऊंगी।
हम्म। हम्म।
हम यूजुअली जब रिश्ता ढूंढते हैं, इन लव मैरिज है तो कोई बात ही नहीं, बट यूजुअली इंडिया में आज भी most marriages happen in arrange marriage format, आज भी उसी सेटअप में शादियां हो रही हैं।
हम्म।
हम क्या करते हैं, बीकॉम की शादी बीकॉम से होती है, एमटेक की शादी एमटेक से होती है, एमबीबीएस की शादी एमबीबीएस से होती है, एमडी की एमडी से, सीए की सीए से, मतलब एक डिग्री की शादी दूसरी डिग्री से होती है।
हम्म।
सो जब हम पार्टनर चूज करते हैं तब हमारा सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है?
हम्म। हम्म।
सो आई थिंक that सुकून, peace has to be the most. क्योंकि देखो, जब हम बाहर की दुनिया से थक जाते हैं ना, काम में, अपने कलीग से, बॉस से, अपने कस्टमर्स से
हम्म। हम्म। हम्म।
थक जाते हैं, तब हमारी थकान हमारे घर में उतरती है। हम घर पे आके हमारी थकान उतर जाती है।
ट्रू। ट्रू।
लेकिन जो बंदा अपने घर से थक जाता है उसकी थकान दुनिया के किसी कोने में नहीं उतरती। सो, ये है एक ऐसा पार्टनर होना चाहिए हर किसी के लिए जो लाइफ में कामनेस, शांति लाए, सुकून लाए।
हम्म। हम्म।
दैट्स द प्राइम
जो आपका सिलेक्शन क्राइटेरिया होगा।
राइट।
ठीक है, तो अब अगला सवाल कि आप अब हाँ।
करेंगी या नहीं? See, as of now no thoughts on this. अभी ऐसा कुछ इमीडिएट प्लान्स नहीं है।
हम्म। हम्म।
बट uh, जैसा मैंने कहा कि मैं ये सोचूं कि मैं करूंगी या नहीं, ये भी एक अहंकार वाली बात हो गई।
हम्म। हम्म।
चीज़ें अपने आप होती चली जाती हैं। जैसे मैंने ये कथा का फील्ड भी मैंने कभी, it was never in my dreams in my childhood, और इवन मैंने जब मेरा मास्टर्स कर लिया, uh, उसके बाद मेरा जो स्पोर्ट्स का करियर था, मेरा कॉरपोरेट करियर था, I had never remotely thought कि मैं ये भी करती होंगी।
hmm. हम्म। हम्म। hmm.
So you never know life में कब क्या होता है।
hmm. हम्म।
So as of now there are no plans, but मैं ऐसा भी नहीं कहूँगी कि नहीं ही करूँगी।
हम्म।
Let it flow.
दूसरा सवाल जो अगेन इस कॉन्वर्सेशन का मोस्ट क्रिटिकल क्वेश्चन हो सकता है आपके लिए। आप कथाएँ करती हैं, एक बड़े स्टेज पे बहुत ऊपर आपको बिठाया जाता है, देवी की तरह सम्मान मिलता है। हो सकता है कि उस कथा में आपको लोग आपके चरण स्पर्श भी करते हो, होते हैं, बड़े बुजुर्ग आते हैं। जब आप कथा बोल रही होती है तो आपका व्यक्तित्व दरकिनार होता है, आप जो बोल रही हैं, जो उनको समझा रही हैं, जो उनके हृदय में जा रहा है, उनके मस्तिष्क में जा रहा है, वो बहुत महत्व करता है, जिससे वो आपका सम्मान करने लगते हैं, आपको भगवान मानने लगते हैं, आप चाहे माने नहीं माने। वो जो जिस जो सीट है वो अपने आप में एक ओरा लेके बैठी है जिस पे आप विराजित हो, और वो मान के चलते हैं कि साक्षात भगवान के दूत हैं जो हमें बता रहे हैं, जिससे वो आपके, आपके पाँव तक छूते हैं। होता होगा आपके साथ,
राइट।
तब अहंकार नहीं आता आपको? मैं सवाल पहले पूरा कर लेता हूँ। अहंकार मतलब ऐसा कभी हुआ है कि किसी ने आपके पाँव छुए और आप अपने आप को कि आप उन्हीं भगवान हैं? सेकेंडली, बैलेंस कैसे करते हो कि नहीं जब मैं गद्दी से नीचे उतरी हूँ तो मैं भी एक आम इंसान हूँ, मेंटेन कैसे किया? और मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे जहाँ तक मैंने आपके बारे में स्टडी किया, हज़ारों लाखों लोग आपको मानते हैं, कथाओं में आते हैं, आपको जब आपकी वाणी सुनते हैं तो वो हैरान रह जाते हैं। हमको, अ, बहुत डाउन टू अर्थ लग रहे हैं आप, तो मेंटेन कैसे किया आपने?
जो इंसान दिल से अगर उसमें spirituality का एसेंस अगर सही है तो डाउन टू अर्थ रहने के लिए उसको कोई कोशिश नहीं करनी पड़ती, वो बाय डिफ़ॉल्ट हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सी, मुझे नहीं पता कि मुझसे मिलकर लोगों को कैसा फील होता है, बिकॉज वो दूसरे लोग ज़्यादा बता पाएंगे, लेकिन मेरा नम्र प्रयास यही रहता है और मेरे ऑन द रिकॉर्ड्स सारे वीडियोस में कथा में मिलता है कि मैं जहाँ पे भी मेरी कथाएं होती हैं, मैं जब कथा बोली जाती हैं, गाई जा रही है मेरे, मेरे द्वारा, तब मैं बोलती हूँ कि आप, आपके, आपका जो प्रेम है, आपका जो आदर भाव है, वो सर, सर माथे पर, लेकिन आप मुझे पैर मत लगिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको पैर लगना है तो आप भागवत जी की जो पोथी है या जो ये गद्दी है उसको पैर लगिए। अ, हम तो एक माध्यम है, हम एक जरिया है, हमें भी जहाँ से एनर्जी मिलती है वो पोथी होती है, वो गद्दी होती है।
हम्म।
अ, तो मैं डायरेक्ट करती हूँ जो भी मेरे श्रोता होते हैं उनको कि आप यहाँ पे चरण स्पर्श कीजिए, बेहतर रहता है।
हम्म।
लेकिन अब लोगों का प्रेम है, भाव है।
हम्म।
अ, मुझे इनफैक्ट फूल की माला जब पहनाई जाती है तो बड़ा डिस्कम्फर्ट होता है।
हम्म।
अ, मुझे लगता है कि नहीं, ये नहीं होना चाहिए। सो, ज़्यादातर जहाँ पे हमारा कंट्रोल रहता है, हम अपनी रिक्वेस्ट करते हैं कि आप ये फूलों, आपका प्रेम है पर ये माला मत चढ़ाइए।
हम्म।
अ, लेकिन कुछ लोग फिर भी नहीं मानते हैं, तो फिर उनका मान रखने के लिए अब ना भी बोलोगे तो भी अपमान होता है सामने वाले का, तो क्या करते हैं वो पहनाते हैं, हम उसी सेकंड उतार के रख देते हैं।
सो फाइनली हमारी लॉन्ग कॉन्वर्सेशन के जो Questions हैं वो हो गए ख़त्म। अब हम आगे चलते हैं। हमारा अगला सेगमेंट है पिक क्या कहती है। चलिए इस सेगमेंट को खेलते हैं। तो इस सेगमेंट में क्या करते हैं हम, आपकी जो सोशल मीडिया है उससे हमारे पास कुछ पिक्चर्स हैं, कैप्शंस हैं और जो कमेंट्स आते हैं उसके नीचे वो है। तो आपको हम पिक्चर दिखाएंगे, आपको बताना है कि उससे जुड़ी मेमोरी आपकी क्या है। जैसे पहली पिक्चर जिसका कैप्शन गुजराती में है, तो मैं चाहूँगा आप अगर कमेंट को गुजराती में पढ़ दें तो that would be great. Picture ये है।
गामड़ू, गामड़ू मतलब विलेज।
हम्म।
ये हमारी जूनागढ़ में एक कथा थी।
हम्म।
सो कथा के ऑफ टाइम में हम ज़्यादातर वहाँ के जो लोकल कल्चर होते हैं, लोग कैसे जीते हैं, क्या-क्या करते हैं, क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, पहनावा क्या है, सो मतलब मुझे बहुत फैसिनेट करता है।
हम्म। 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 हम्म।
सो मैं वहाँ के दूर के गांव में गई थी, तो वहाँ पे किसान के घर में, वहाँ पे हमने बड़ी अच्छी सी बाजरे की रोटी खाई और फिर उसका जो ये गाड़ा बोलते हैं हम गुजराती में, गाडू, बैलगाड़ी, तो बस वो चला रहा था तो मुझे शौक हुआ कि चलो हम भी ट्राई करते हैं, गाड़ियाँ तो बहुत चलाई हैं, ये भी।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। कब की बात है? कौन से ईयर की picture?
It has to be 2019।
2019। अगला next picture, sometimes the right way to love is the love is to leave, ये कैप्शन के साथ आपने फोटो डाला था।
राइट।
हम्म, ये कहाँ का फोटो है?
ये विशाखापट्टनम के बीच का फोटो है।
ओके, तो वहाँ कोई कथा थी?
हाँ, कथा थी हमारी।
ओके, नीचे कमेंट भी आया, very beautiful atmosphere and it's Visakhapatnam की फोटो, बट आपने कैप्शन में मेंशन नहीं किया, पर ब- काफी खूबसूरत दिख रहा है ये। हम लोग बाहर के बीचेस की बात करते हैं, हमारे इंडिया में इतनी अच्छी अच्छी जगहें हैं।
Thank you. अरे इंडिया में बहुत सुंदर, हमें इंडिया देखना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और ये मोदी जी का जो कैंपेन है कि भारत देखो पूरा, हमारा जो हिमालय है, न, साउथ इंडिया है, कितनी ब्यूटीफुल जगह है।
हम्म। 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 हम्म।
We should explore this.
अगली पिक्चर वो मेरी फेवरेट है, हरी समरन, I think ये आप ही हैं।
जी।
इसके बारे में कुछ बताइए।
हमारे कथा में अ, कृष्ण जन्म का उत्सव होता है, सो उस दौरान, अ, उस दौरान की फ़ोटो है।
हम्म। हम्म। तो आप audience में बैठी हुई हैं?
नहीं, सो फिर क्या हुआ, कथा पूरी हो गई और फिर लोग कृष्ण उत्सव मना रहे थे कि कृष्ण का जन्म हुआ है, श्री कृष्ण प्रागट्य हुआ है, तो सब बड़े धूम से नाच रहे थे।
तो? हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझसे रहा नहीं गया तो मैं सबके साथ नाचने लग गई, तो वो मैं डांस कर रही हूँ लोगों के साथ, वो फोटो है।
हम्म।
उसमें कमेंट भी काफ़ी अच्छा है। पार्थ पाटीदार ने नीचे कमेंट किया, beautiful pic and lovely smile. इस स्माइल जितने भी मैंने देखे हैं साध्वी, मतलब स्पिरिचुअल ओरेटर्स बेसिकली, उनमें ऐसा क्या चेंज आता है मुझे समझ नहीं आता। मैं कल भी हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि भगवान का नाम लेने से ऐसा क्या होता है कि ओरा इतना परिवर्तित हो जाता है। एक पिक्चर दिखाता हूँ, आप खुद समझेंगी। एक पिक्चर है और दोनों का कंपैरिजन करेंगे हम। कंपैरिजन खैर क्या करें, अवस्था अलग-अलग होती है, बट फिर भी समझ पाओगे। ये एक पिक्चर है, इसके बारे में पहले मैं जानना चाहता हूँ। ये आप ही की पिक्चर है?
ये मेरी फ़ोटो है। हाँ हाँ,
ठीक है। ये, ये कॉन्टेक्स्ट क्या है इसका?
ये हम कोई रिकॉर्डिंग स्टूडियो में मैं गाना गाने गई थी, उसकी फ़ोटो।
हम्म। तो आप गाती हैं मतलब?
हाँ, कथा में गाते हैं हम।
ठीक है, तो एक, एक आध लाइन जो आपके फेवरेट, जो भी कथा का गाना या जो भी गाना आपको अच्छा लगता है,
भक्ति वाला सुनना है, भजन सुनना है या
कुछ भी जो आपको अच्छा लगे।
मौत आनी है आएगी एक दिन, जान जानी है जाएगी एक दिन, ऐसी बातों से क्या घबराना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना।
तो this is your favourite song? What?
हाँ,
Okay. अब, अब देखो इसमें, अ, कैप्शन लिखा हुआ है, अ, vague as a dream and precise as algebra. बड़ा इसका क्या मतलब है इस कैप्शन का जो आपने लिखा है?
vague as a dream and precise as algebra, the strangest form of magic and gives color to the air of the moment.
hmm.
I don't sing because I'm happy, I'm happy because I'm I sing.
तो पहला तो ये क्वेश्चन है गूगल से उठाया खुद ने लिखा।
देखिए, इसका मतलब समझाने जाऊंगी तो पूरी एक कथा हो जाएगी म्यूजिक के बारे में।
हाँ।
<laughs> म्यूजिक क्या होता है कि as vague as dream and as precise as algebra.
हाँ। हम्म। hmm. Hmm.
Music का एक साइंस भी है और आर्ट भी है।
हम्म।
एक साइंस इसलिए क्योंकि सारे गमा पधनिसा एक टेक्निकल वो होता है तो वो साइंस हो गया, लेकिन सिर्फ सारे गमा पधनिसा सीख लिया तो तुम गा नहीं सकते, उसके अंदर भाव डालना पड़ता है, इमोशंस डालने पड़ते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
सो वो इमोशंस तो हमेशा वेग रहेंगे, तो ड्रीम्स जैसे वेग रहता है, unclear, unprecise.
हम्म। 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 Hmm.
So music is amalgamation of both vagueness and preciseness.
Hmm.
So उसके बारे में
तो देखिए ये, ये मैं जानना चाहता हूँ पिक्चर है कब की, कौन से, कौन से ईयर की है?
2017,
2017। आपने कथा कब से शुरू की?
उसी दौरान
उसी दौरान ना। परिवर्तन देखिए, अगली पिक्चर लेते हैं।
2017 के बाद से। <laughs> I look younger now, younger now.
तो इसके बारे में कुछ बताइए। हम्म, हाँ, that's what I am saying कि ऐसा क्या परिवर्तन हुआ। अच्छा, पहले इसके बारे में बताइए।
ये, ये भी एक कथा का फोटो है, अ, तो उसमें होली उत्सव जैसा,
हम्म। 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 कहाँ का?
अ, ये हमारे राजकोट के पास में जगह है वाकिया, वहाँ का है ये फोटो।
हम्म। हम्म। अब परिवर्तन देखिए, आई थिंक ये ऑलमोस्ट सेम टाइम पे लिया गया होगा, मे बी 2017।
दिस इज 2000, अ, नहीं, ये 2022, दिस इज 2022, 5 साल का डिफरेंस।
हम्म। तो मतलब आपने काफ़ी डिफरेंस है, तो डिफरेंस में तो आप ज़्यादा रिजुविनेट लग रही हैं इसमें,
spirituality बहुत परिवर्तन लाता है, होता है।
परिवर्तन लेके आती है, ऐसा भी होता है। और ये देखा है मैंने। तो ये हमारा था सेगमेंट पिक क्या कहती है। अब हम हमारे अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं, rapid fire with one and only dipali. अभी तक आपने इत्मीनान से आंसर दिए हैं कि तसल्ली से ठीक है, अभी आपको क्विक आंसर देने हैं, जितना जितना शॉर्ट वर्ड मैक्स एक लाइन। तो सबसे पहले रैपिड फायर हम शुरू करते हैं आपकी लाइकिंग डिसलाइकिंग से, आप क्या पसंद करती हैं क्या नहीं। पहला सवाल, एक वीक होता है, उस वीक में यानी सप्ताह में कौन सा दिन आपका सबसे ज़्यादा फेवरेट है?
नथिंग एज सच, सीरियसली।
ठीक है। बहुत सारी मोटिवेशन बुक्स आती हैं, आपकी फेवरेट मोटिवेशन बुक कौन सी है?
मुझे एक, अ, बुक बहुत अच्छी लगी थी, men's search for meaning, Viktor Frankl के बा-, द्वारा लिखी हुई,
हम्म, अगला क्वेश्चन लेते हैं, आपकी फेवरेट स्पिरिचुअल बुक?
भागवत।
आपका favourite spiritual character?
Hanuman ji.
Holiday destination आपको कौन सी सबसे अच्छी लगती है?
मुझे हिमालय में घूमना हमेशा पसंद है। एनी टाइम, अ, कितनी भी बार चले जाओ, I just never get enough of it.
हम्म। आपका favourite season?
Monsoon,
Favourite colour?
Yellow,
Favourite food?
आलू पराठे मुझे बहुत पसंद है।
Gym जाती हैं आप?
Yes, I workout.
आपका फेवरेट बॉडी पोर्शन जिसको आप ज़्यादा, अम, वहाँ पे एक्सरसाइज करती हैं?
लेग्स।
नेक्स्ट है आपका favourite breakfast?
Upma.
Favourite quote?
To live and let live is good one, is a good life, but to live and help live is a better one.
Favourite Bollywood movie?
A Wednesday.
Favourite Hollywood movie?
मैं नहीं देखती ज़्यादा।
Favourite star?
Amitabh Bachchan ji.
Favourite actress?
Sridevi.
Favourite Gujarati movie?
Hellaro.
Hellaro. Favourite song?
Lootera movie का एक गाना था, हवा के झोंके आज मौसमों से, वो बहुत अपलिफ्ट करता है मॉर्निंग्स में। सो
हम्म। चलो, फेवरेट पॉलिटिशियन?
मोदी जी।
अब तक जितने प्रधानमंत्री हुए हैं उनमें आपका फेवरेट कौन सा है?
मोदी जी।
क्या आपने अटल बिहारी वाजपेयी जी के बारे में सुना है?
यस।
अभी आपको येस और नो में आंसर करना है। Do you have pets?
Yes.
आप सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं?
यस।
क्या आपको रनिंग करना अच्छा लगता है?
नो।
क्या आप दो से ज़्यादा भाषाएं जानती हैं?
तीन। यस।
आप भूतों पे विश्वास करती हैं?
नो।
ऐसा कौन सा इंसेक्ट है जिससे आपको सबसे ज़्यादा डर लगता है?
सांप, बहुत ज़्यादा।
आपका फेवरेट एनिमल कौन सा है?
गाय को मैं एनिमल नहीं कहूँगी, वो माता है।
हम्म। हम्म।
और अपार्ट फ्रॉम दैट डॉग्स।
क्या आपको शॉपिंग, क्लोथ शॉपिंग करना अच्छा लगता है?
बहुत।
क्या आपने कभी टैटू बनवाया है कोई?
नहीं।
क्या आपकी कोई बकेट लिस्ट है?
यस।
क्या आप कभी अब्रोड गई हैं?
नो। अरे यस।
कहाँ गई?
लंदन।
क्या आपने कभी भगवान को देखा है?
महसूस किया है।
क्या आपको डर लगता है?
यस।
क्या आप इंग्लिश गाने सुनती हैं?
सुनती थी।
अब आपको दो ऑप्शन दूंगा जिसमें से एक को चुनना पड़ेगा आपको। पहला, भगवान कृष्ण, भगवान राम।
श्री कृष्ण।
दूसरा, माता या पिता।
माता।
सोशल मीडिया या फिर कथा। सोशल मीडिया फेमस इन्फ्लुएंसर या फिर कथाएं।
कथा एनी डे।
मनी और फेम।
फेम।
मोदी और गांधी।
गांधी जी को तो मोदी जी भी बहुत मानते हैं।
<laughs> Very smart. I said this thing any and every time. The question कभी कंट्रोवर्शियल नहीं होते। You have to be smart to answer those questions. Beautifully you have answered, क्योंकि मैंने राहुल गांधी नहीं कहा। सॉल्टी और स्वीट?
सॉल्टी।
फिजिकल स्ट्रेंथ और मेंटल स्ट्रेंथ?
मेंटल।
ड्राइविंग और फ्लाइंग?
फ्लाइंग तो हम कर नहीं सकते, तो ड्राइव तो करते ही हैं, लेकिन फ्लाइंग का मौका नहीं मिलता, इसलिए फैसिनेशन फ्लाइंग का ही रहेगा ऑब्वियसली।
सोशल टाइम और अलोन टाइम? आई मीन अकेले रहना पसंद है या socially?
Alone.
Learn by watching और learn by doing?
Both has its own impact.
Rajkot या फिर अहमदाबाद?
Rajkot any day.
Fresh food और fried food?
Fresh food.
Work और play?
Work should be like a play.
Love और फ्रेंडशिप?
दोनों का अलग चार्म है, ज़रूरी है दोनों।
ढोकला या खांडवी?
खांडवी।
कृष्ण कथा या शिव कथा?
कृष्ण कथा।
Do you watch shows one episode at a time और bring whole season? Being whole season
मैं ऑनेस्टली नहीं देखती हूँ सीरीजेस।
नहीं देखते। हम्म। रामायण और Mahabharat?
Mahabharat.
Are you more of a thinker और अ डूअर?
थिंक करके डू करते हैं।
जॉब या बिजनेस?
बिजनेस।
देखो आप एज अ नॉर्मल गर्ल और as a spiritual guru?
I play both roles.
What motivates you the most?
Kindness.
What is the best advice you have ever received?
जो किसी के काम ना आए वो क्या काम का।
अगला सवाल, are you where you want to be in your life? क्या आप वहां पहुंच चुकी हैं जहां पहुंचना चाहती थी?
नहीं, मैं अभी जर्नी में हूँ।
कहाँ पहुंचना चाहती हैं आप?
जैसे मैंने वो बात करी आपको मेरे जीवन का ध्येय, कि जब मैं ऐसे मोमेंट में कि ऐसा लगे कि हाँ चकास, अच्छा जिया, क्या जिया, खूब जिया।
हम्म। हाँ।
सो उसमें भी बहुत कुछ करना बाकी है।
हम्म। What was one before and after in your life?
Enthusiasm. I feel I am very enthusiastic person, so वो एंथुजियाज्म एंड दिस क्वालिटी मैं कभी छोड़ना नहीं चाहूँगी।
Hmm. अब कुछ आखिरी सवाल, मान लीजिए आपको एक करोड़ रुपया मिला एक सूटकेस में, तो आप क्या करेंगे?
30% to enjoy, 30% to invest and thirty, thirty percent to use in charity.
बाकी टेन परसेंट का क्या करोगे?
33 33।
<laughs> ठीक है, ओके। अगर आप एक मैथ टीचर होते तो क्या करते?
मैथ्स ने मुझे बड़ा तंग किया है, तो मैं, मैं, मैं वो सब्जेक्ट ही बंद करा देती हूँ <laughs> स्कूल में।
ओके, अगर आप गुजरात की सीएम होती तो क्या करती?
सेम वो रिसर्च वाला।
अगर आप भगवान होती तो क्या करती?
तो इंसान के दिल का फाइन ट्यूनिंग थोड़ा करती और दिमाग का वो प्रोपोर्शन में डालती।
हम्म। हम्म।
किसी के पास दिमाग होता है तो दिमाग ही होता है, दिल काम नहीं करता।
हम्म।
किसी का दिल काम करता है तो दिल ही काम करता है, दिमाग काम नहीं करता। तो I would fine tune this अगर मैं भगवान हो पाती।
हम्म। हम्म।
अगर आप एक बहुत बड़ी इन्फ्लुएंसर होती, बहुत बड़ी, जिसके पास बहुत पैसा है, सारे इन्फ्लुएंसर्स हैं जो इंडिया के सब जानते हैं, और फिर आप अगर अमन मतलब एक फूड के लिए सबको इनवाइट करती, तो एक या दो ऐसे कौन से लोग होते जिनको आप कभी इनवाइट नहीं करती?
ऐसा कोई है ही नहीं जिसको मैं इतना नफरत करती हूँ जेन्युइनली।
दो ऐसे कौन से लोग हैं जिनको आप ज़रूर इनवाइट करती?
तो मैं एक आ, मेरी फ्रेंड है जिनका मेरे लाइफ में बहुत इम्पैक्ट रहा है, उनको बुलाती।
नाम क्या है उनका?
स्वाति।
ओके।
और मेरी एक स्पोर्ट्स टीचर रही थी, उनको मैं बुलाती।
अब कुछ आखिरी सवाल है, बिल्कुल एंड पे पहुंच गए हैं हम लोग। रिडल्स हैं इंटेलिजेंस के लिए थोड़ा सा कि आप कितने एक्टिवली सुडोको टाइप क्वेश्चंस का आंसर देती हैं। पहला सवाल, what month of the year has 28 days?
February.
What goes up but never comes down?
Ego.
Smartly answered. Next, <clears throat> the, the more of these there is, the less you see. What is it?
इंसान की कदर जितना वो अवेलेबल होगा कम दिखाई देगा, कदर उसकी।
Smartly answered. Okay, next question. It belongs to you, but other people use it more than you do.
मेरे कपड़े,
<laughs>
मतलब मेरे से ज़्यादा
Hmm.
obviously I also use.
Hmm. Forward, I am heavy, but backward, I am not. What am I?
Forward I am heavy and backward I am not. चिंता,
Smartly answered.
Because हमें पास्ट की कभी चिंता नहीं होती, उसकी हमेशा रिग्रेट होती है, चिंता हमेशा फ्यूचर की होती है। सो,
Hmm. Funny question. एक मुर्गा एक घंटे पे एक अंडा देता है, दस मुर्गे एक घंटे में कितना अंडा देंगे?
सब एक एक ही देंगे,
एक कपड़ा एक घंटे में सूखता है, दस तो दस कपड़े सुखाने कितने घंटे में सूखेंगे?
सेम टाइम लगेगा, अलग अलग रहेंगे ना वो।
फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे बहुत अच्छा लगा आप यहाँ पर आए, हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी, ऐसी चीज़ें सीखी जो मैं भी नहीं जानता था फ्रैंकली स्पीकिंग। और मैं चाहता हूँ कि पूरी ऑडियंस, जितने भी लोग हैं हमारे, जितना भी परिवार है, वो आपको देखें। और, अ, मैं तो कहूँगा कि आप जहाँ भी कथा के लिए जाएँ या फिर मोटिवेशन स्पीच के लिए जाएँ, वो लोग आएँ, क्योंकि आपने लिटरली बहुत अचीव किया है। और मैं चाहता हूँ कि सारे जितने भी लोग आपकी जर्नी को जानें, समझें। पर आपने जितना ज़िंदगी अभी तक जिया है उसमें तीन ऐसी चीज़ें जो आपने सीखी और आप चाहते हो कि जो youth है, जो सामने वाला जितने भी लोग आपको देख रहे हैं, वो सीखें और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़े, वो क्या होंगी?
I will sum it up very quickly.
देखिए, इतनी बड़ी मेरी उम्र नहीं है कि मैं youth को गाइडेंस कर पाऊँ। और देखो, यंग लोगों की एक प्रॉब्लम होती है कि उनको जो गाइड करता है उनसे वो नफरत करते हैं, <laughs> जो उनको सिखाता है, ज्ञान देता है, उनसे वो नफरत करते हैं।
हम्म। हम्म।
और बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात है कि यंग लोग चाहते हैं कि उनको कोई गाइडेंस देने वाला हो लाइफ में, वो उनको चाहिए, लेकिन जब कोई गाइड करता है तब उनको पसंद नहीं आता।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो, देखिए, मेरी कोई ऐसी उम्र उम्र नहीं है कि मैं गाइड करूँ, लेकिन जो मैंने कुछ पाया है I will share it.
हम्म।
I will not say it's I am preaching it, I am sharing it.
हम्म।
एक वो कि don't wait for external motivation, you have to self start this.
हम्म। True.
Second, I would say spend at least 5, 15, 20 minutes every month, if possible every week, with a person who is less than 7 years old or more than 70 years old. अगर घर में फैमिली है तो, तो अच्छा, लेकिन काफ़ी लोग अभी न्यूक्लियर, उम, सेटअप में जी रहे हैं तो उनको ये एक्सेस नहीं है।
हम्म। हम्म।
सो हो सके तो महीने में या हफ्ते में एक बार 5 से 15-20 मिनट कुछ भी जैसा टाइम, 7 साल के नीचे के बच्चे या 70 साल के ऊपर के बुजुर्ग, उसके साथ टाइम स्पेंड करो। You will learn a lot.
Amazing. Finally हमारा अमेजिंग सेशन ख़त्म होता है। I, I think and I hope आप लोगों को बहुत सीखने को मिला होगा। मुझे तो श्योरली मिला है, बट अब आपको क्या करना है, सिंपली अगर आपने पूरा podcast देखा है तो dipali ji की कौन सी ऐसी बात या कौन सा ऐसा, ऐसा आंसर जो आपको लगता है आपकी लाइफ चेंज कर सकता है या आपने बहुत कुछ सीखा है उससे, please write down in comment. And finally हमेशा मैं कहता हूँ, अगर आप मेरी जगह पर होते, इस हॉट सीट पे होते और फिर अगर dipali ji आपके सामने होती तो आप क्या सवाल पूछते, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। और फिर से कह रहा हूँ, बुरी चीज़ बहुत जल्दी फैलती है, अच्छी चीज़ों को फैलाने के लिए एफर्ट्स लगते हैं। We need your efforts. Please share the session, like the video and comment below it. Thank you so much guys. Enjoy your night. Thank you. Thanks a lot.